नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत आप सभी का स्वागत करते हैं एक और नए फ्रेश वीडियो में। आप लोगों का डिमांड हो और मैं यहाँ पे वीडियो लेकर के नहीं आऊं। बहुत सारे आपके यहाँ पे डिमांड्स आ रहे थे, क्वेरीज आ रहे थे कि कैमरा से भी रिलेटेड हम यहाँ पे कुछ वीडियोस लेकर के आए आपके लिए poco x2 का। और मेरा ये मानना है कि हर फोन का जितना हो सके उतना कवरेज दे, क्योंकि आप वीडियोस पे ही रिलाई करते हैं, उसके बाद आप यहाँ डिसीजंस लेते हैं कि आपको कौन सा फोन खरीदना चाहिए। तो आज हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं poco x2 के कैमरा सैंपल्स भी आपको हम दिखाएंगे, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और उससे बड़ी चीज, कुछ ऐसे फीचर्स जो आपको नहीं पता है। वैसे तो मैक्सिमम फीचर्स मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर ही दूंगा आपको poco x2 में कैमरा में कौन कौन से कूल फीचर्स हैं, यहाँ तक कि PUBG को भी लेकर के। लेकिन यहाँ पे आपको एग्जैक्टली कुछ अच्छे और कुछ नए फीचर्स मिलते हैं जो कि फ्लैगशिप लेवल के फीचर्स हैं यहाँ पे। तो शुरुआत करते हैं, जैसे आप खोलिएगा तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे फोटो वाले फ्रेम में यहाँ पर आ जाता है, ये फोटो वाले ऑप्शन में। तो अगर यहाँ पे अल्ट्रा मोड जो कि माफ कीजिएगा, यहाँ पे वाइड एंगल मोड जो होता है वो यहाँ पर से एक्टिवेट होता है। तो आप इस पे अगर क्लिक कीजिएगा पॉइंट सिक्स एक्स तो यहाँ पे ये वाइड एंगल मोड हो जाएगा, यहाँ पे नॉर्मल, यहाँ पे टू एक्स, ये ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख जाते हैं। यही फोटो में अगर आप जाइएगा तो ऊपर में आपको यहाँ tilt shift, grid lines, straight and Google lens का भी ऑप्शन दिख जाता है। और बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आपको दिखा दूं तो फिर मैक्रो का ऑप्शन दिख जाता है, एआई का, एचडीआर का, और यहाँ पर आपको दिख जाता है कुछ ब्यूटी फिल्टर्स वगैरह यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट अगर हम बात करें तो फिर यहाँ पर आपको बंद मिलता है आपका फ्लैश वाला जो मोड होता है। वहीं यहाँ पर आपको फ्लैश अगर आप यहाँ क्लिक कीजिएगा तो ऑटो ऑन और टॉर्च का भी ऑप्शन दिखता है, और एचडीआर में भी आपको ऑटो का ऑप्शन मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से एक अच्छी चीज है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ कूल फीचर्स की। तो यहाँ कूल फीचर्स की अगर हम बात करें तो वीडियो सेक्शन में अगर आप जाइएगा तो वीडियो सेक्शन में जाने के बाद यहाँ ऊपर में अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ ट्रैकिंग मोड आपको दिखेगा। ये ट्रैकिंग मोड बहुत ही कमाल का है, यहाँ पर आपको मैं दिखा दूं तो यहाँ ट्रैकिंग मोड में जैसे कि हमने इस फोन को यहाँ पे रखा और यहाँ पे जैसे आप टैप करेंगे तो ये ट्रैक कर लेता है कि यहाँ पर ये इसमें ये प्रोडक्ट है। अब जैसे मैं इसे मूव करूंगा तो ये इसके साथ यहाँ पे मूव करता है, आप देख सकते हैं। एक ट्रैकिंग मोड मुझे बहुत ही कमाल का यहाँ पे लगा। वहीं यहाँ पर आपको वीलॉग मोड भी मिल जाता है, तो वीलॉग मोड्स वगैरह भी यहाँ पर आप एक्टिवेट कर सकते हैं। छोटे छोटे वीडियोस अगर बनाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे फिल्टर्स आपको दिख जाएंगे। तो ये भी बहुत ही कमाल का फीचर है, बहुत ही अच्छा फीचर है। वहीं अगर हम बात कर लें यहाँ पे 64 मेगापिक्सल वाले ऑप्शन में जाते हैं तो फिर 64 मेगापिक्सल में यहाँ पे अल्ट्रा एचडी का ऑप्शन मिल जाता है, प्लस यहाँ पे बहुत सारे फिल्टर्स भी आपको दिख जाएंगे poco x2 में। यही 64 मेगापिक्सल में अगर आप सेटिंग्स में भी जाते हैं तो यहाँ नॉर्मल वाली सेटिंग्स खुलती है, वाटरमार्क का ऑप्शन दिखता है, और बाकी यहाँ पर वही पुरानी वाली सारी चीजें। तो यहाँ पे ज्यादा हम डिटेल में जाएंगे नहीं। यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड भी आपको दिख जाता है, और बीच बीच में अगर सीटी कुकर सीटी की आवाज आए तो माफ कीजिएगा। यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ पर आप पूरा एडजस्टमेंट कर सकते हैं मैनुअल, यहाँ पे प्लस यहाँ पर आपको बुके वगैरह का ऑप्शन दिख जाता है, प्लस यहाँ पे कुछ और फिल्टर्स वगैरह आपको दिख जाते हैं। ये सारे फिल्टर्स यहाँ पे ऑप्शंस में आपको दिख जाएंगे। बहुत ही कमाल कमाल के ऑप्शंस दिया है पोको ने यहाँ पे, छोटी छोटी चीजों को बारीकी से यहाँ पे ध्यान में रखा है, इसीलिए कैमरा सेगमेंट में ये one of the best phone मैं बोलूंगा इस प्राइस पे। पैनोरमा का भी ऑप्शन दिख जाता है आपको, और प्रो वर्जन में अगर हम बात करें तो यहाँ पर सब कुछ आप अपने हिसाब से यहाँ पर आप कर सकते हैं। अल्ट्रा वाइड का भी ऑप्शन आपको दिख जाता है, यहाँ पे मैक्रो का भी ऑप्शन दिखता है, अल्ट्रा वाइड और वाइड। तो यहाँ पर सब कुछ आप अपने हिसाब से यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, चाहे व्हाइट बैलेंस हो, फोकस हो, सब कुछ, आईएसओ वगैरह सब कुछ यहाँ पे आप कर सकते हैं। वहीं यहाँ पर फिल्टर्स वगैरह इसमें भी आपको दिख जाता है। प्लस अगर हम बात करें तो फिर यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख जाते हैं, फोकस पिकिंग ऑप्शन दिखता है, एक्सपोजर वगैरह का भी ऑप्शन दिख जाता है, तो यहाँ से वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। रॉ इमेजेस का भी ऑप्शन आपको दिख जाता है, जो कि आपको डीएसएलआर वगैरह चीजों में ऑप्शंस दिखते हैं, तो रॉ इमेजेस भी यहाँ से कैप्चर कर सकते हैं। 64 मेगापिक्सल अगर आप इस पर क्लिक कीजिएगा 64 मेगापिक्सल प्रो के अंदर भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं। फिर ये सेंटर वेट, यहाँ फोकसिंग फ्रेम, बहुत सारे ऑप्शन अलग अलग आपको दिख जाते हैं। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट कैमरा के मामले में अगर हम बात करें तो यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे पोको ने दे करके रखा है, आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। वीडियो मोड में भी मैंने आपको यहाँ पे सारा कुछ बता ही दिया, शॉर्ट वीडियोस वगैरह मिल जाते हैं यहाँ पे, शॉर्ट वीडियोस वगैरह आप यहाँ पे शूट कर सकते हैं, किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं पबजी, जो कि पबजी में मुझे एक फीचर काफी अच्छा लगा और ये फीचर आपको मैं यहाँ पे दिखाना भी चाहूंगा कि आप इसे कैसे एक्टिवेट यहाँ पे कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे पबजी को पहले खोल लीजिए, आप ओपन कर लीजिए। पबजी को आप जैसे ही ओपन यहाँ पे कीजिएगा, ये खुल जा खुल जा, थोड़ा टाइम लगता है, फटाफट खुल जाने देते हैं हम इसे। तो यहाँ पबजी ओपन हो चुका है और जैसे यहाँ पर साइड से आप कीजिएगा यहाँ पे, उसके बाद फिर यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिख जाते हैं। ये बहुत ही कमाल के यहाँ पे ऑप्शंस वगैरह आपको दिखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं विजुअल एनहांसमेंट यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो विजुअल को आप यहाँ इनहेंस कर सकते हैं, सैचुरेटेड कर सकते हैं, यहाँ पे ब्राइट कर सकते हैं, यहाँ पे बहुत ऑप्शन दिख जाता है, ब्राइट एंड सैचुरेटेड साथ में दिखा सकते हैं आप। तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिख जाते हैं। तो ये जो कलर कॉन्ट्रास्ट और ये सब वाला जो प्रॉब्लम होता है यहाँ पर आपको नहीं होगा, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पर दूर हो जाएंगे। फिर यहाँ पे WiFi and Bluetooth on your phone, ये भी आप यहाँ टर्न ऑफ या टर्न ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे आपको कैप्चरिंग वगैरह के भी ऑप्शंस दिख जाते हैं। तो जो पबजी लवर्स हैं उनके लिए यहाँ पे काफी अच्छा ये ट्रिक है। अगर आपको ब्राइटनेस वगैरह में प्रॉब्लम होता है तो वो भी यहाँ से कर सकते हैं। और सेटिंग्स में जाइएगा तो यहाँ पर आपको बहुत सारे और फीचर्स दिख जाते हैं, इन गेम शॉर्टकट्स, चाहे हम परफॉर्मेंस मोड की बात करें, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिख जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है ये वीडियो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम।